जी हां दोस्तों, आखिर जिस बात का डर था आखिरकार वही हुआ। शक्तिमान पलट गया, शक्तिमान पलट गया। मैं भी तो सोच रहा था कि जो शक्तिमान पिछले छह साल से सो रहा है, अचानक उसकी आंखों में शर्म कैसे आ गई। लेकिन दोस्तों वो एक इत्तेफाक था, वो एक ऐसी स्क्रिप्ट थी जो वाकई में अपने ही इमेज को बढ़ाने के लिए यूज की जा रही थी। आपको पता होगा जो नकली शक्तिमान था यानी sunny deol, उसने क्या कहा था कि मैं दामिनी के साथ भी हूं और चड्डा के साथ भी हूं। यही काम हमारे Anna Hazare कर रहे हैं। Anna Hazare ने कभी क्या कहा था परसों तरसों कि मैं किसानों के साथ हूं, लेकिन दोस्तों आज उनकी एक लेटेस्ट वीडियो वायरल हो रही है। वो वीडियो वायरल हो रही है जहां वो ये कह रहे हैं कि किसानों को राजनीति के लिए आंदोलन नहीं करना चाहिए। आप उम्मीद कर सकते हो वो शक्तिमान से जो लगातार छह साल सोता रहा, लेकिन मुझे उम्मीद थी क्योंकि सूत्र बता रहे हैं कि ये जो इंसान है, जो ये नकली शक्तिमान है, वाकई में BJP का स्पॉन्सर इंसान है। पहले आप इनके वीडियो देखिए, इसके बाद मैं सबूत के साथ इनको एक्सपोज करूंगा। पहले आप इनकी ये वीडियो देखिए।
कृषि प्रधान भारत देश में किसानों का प्रश्न है, पवित्र प्रश्न है, इसमें राजनीति नहीं आनी चाहिए, वो गलत है। क्या है, पक्ष और पार्टियां जो होती है, हमारे जो पक्ष और पार्टियां होती है, इनका मुख्य उद्देश्य यही है, समाज की भलाई, राज्य की भलाई, देश की भलाई। अगर वह समाज की, राज्य की, देश की भलाई को देखते हुए करते हैं तो अच्छी बात है, लेकिन आगे के इलेक्शन को देखकर करते हैं तो वो गलत है, वो ठीक नहीं।
Anna, जो किसानों का आंदोलन।
तो दोस्तों आपने वीडियो देखी, यानी ये हमारे Anna Hazare की बातें हैं। इनके बात का मैं जवाब देना चाहूंगा। इन्होंने कहा कि जो आंदोलन है वो राजनीतिक नहीं होना चाहिए। मेरा सवाल होगा, जो Anna Hazare हैं, ये आप कैसे तय करोगे, आप कैसे मापोगे कि कौन सा आंदोलन राजनीति है, कौन सा आंदोलन किसान का है? क्योंकि जब दो हज़ार दस में, ग्यारह में, बारह में आपने आंदोलन किया था तो वो किसानों का क्यों था, वो राजनीतिक क्यों नहीं था? उसे तो सारी की सारी पार्टियों ने समर्थन दिया था। लेकिन आज जब आपकी सरकार सत्ता में है और विपक्ष में कांग्रेस है या दूसरी है, तो आप किसानों के आंदोलन को ये कहते हो कि ये राजनीति है। उसी के बाद इन्होंने एक वीडियो में एक जिक्र किया, इन्होंने कहा कि विपक्ष का काम होता है वो देश की सेवा करना, लेकिन अगर विपक्ष की नियत ये है कि इलेक्शन आने वाला है इसलिए हम आंदोलन का साथ दे रहे हैं, तो ये गलत है। मैं पूछना चाहता हूं, दो हज़ार ग्यारह में जब आपने आंदोलन किया था और उस समय जब BJP ने आपका साथ दिया था तो क्यों दिया था? क्या आपके आंदोलन की वजह से, क्या आपके इस पूरे कैंपेन की वजह से कांग्रेस नहीं हारी थी? कांग्रेस हारी थी, BJP जो सत्ता में आई थी उसका सबसे बड़ा क्रेडिट आपको जाता है, आपकी पूरी टीम को जाता है, चाहे वो kejriwal हो, चाहे वो yogendra yadav हो, चाहे वो कुमार विश्वास हो, चाहे वो आप हो, क्योंकि आपने एक नैरेटिव तैयार किया था। देखिए आज वही किसान जब आंदोलन करते हैं और कुछ क्षेत्रीय पार्टी या विपक्ष उनका साथ देता है तो आप क्या बोलते हो कि ये राजनीति हो रही है। Anna Hazare आपसे ऐसी उम्मीद नहीं थी, इससे बढ़िया तो आप सोते रहते। लेकिन आप अगर देश को यह बताने की कोशिश कर रहे हो कि हमारे देश का जो किसान है वो आंदोलन इसलिए कर रहा है कि इसमें राजनीति शामिल हो सकती है, तो यकीन मानिए मुझे लगता है कि वाकई में आपने अन्न का कर्ज अदा नहीं किया। और अन्न जैसी चीज का कर्ज अदा भी नहीं हो सकता। लेकिन दोस्तों एक बात कहता कहना चाहता हूं आपसे, इतना आसान नहीं है अन्न का कर्ज अदा करना। खैर Anna Hazare से उम्मीद तो हमें क्या होती, ये उम्मीद तो उन्होंने पिछले पांच साल में खो दी है। खैर मिलता हूं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।